जो लोग मेरे इस चैनल पर नए हैं या फिर मेरा ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं, वो मेरा YouTube channel political Tamasha with doctor Arshi को सब्सक्राइब करके वहाँ पे लगी बेल आइकॉन को ज़रूर दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो की अपडेट्स मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको हमारा काम पसंद आता है, हमारे वीडियोस पसंद आते हैं, तो www.patreon.com/drarshikhan पर जाकर डोनेट करके आप हमारे काम को सपोर्ट कर सकते हैं। तो चलिए आज के सियासी तमाशे के सफ़र को शुरू करते हैं।
कुछ चुनिंदा हमारे ही ये बच्चे हैं, ये किसी बाहर के बच्चे नहीं हैं। इनको समझाने की ज़रूरत थी, इनको समझाया जा रहा है।
ट्रेन जला दी, बीजेपी का दफ्तर जला दिया, पुलिस चौकी को आग लगा दी, सरकारी बसों को तोड़ फोड़ कर फूंक दिया, रोड जाम किया, पुलिस पर पत्थर बरसाए। पर इनको समझाने की ज़रूरत है, ये हमारे ही बच्चे हैं। जी हाँ, Varanasi commissioner of police Satish Bhardwaj कह रहे हैं कि ये अग्निपथ स्कीम के खिलाफ प्रोटेस्ट कर रहे और पुलिस पर पथराव कर रहे कल के होने वाले अग्निवीर हमारे ही तो बच्चे हैं, इनको समझने की ज़रूरत है। ठीक है, ये तो आपके बच्चे हैं, लेकिन दिसंबर 2019 में नस्लवादी कानून सीएए के खिलाफ प्रोटेस्ट में पुलिस की गोली से जान गंवाने वाले 22 बच्चे किसके थे? वो लावारिस थे। और पिछले हफ्ते जिन्हें लाठी डंडे से पीटा गया था, गोली चलाई गई थी, एक एक मारे गए लोग के जिस्म से छह छह गोलियां निकाली गई थी पोस्टमार्टम में, वो किसके बच्चे थे? सहारनपुर में जिन पर डंडा बरसाया गया था वो पाकिस्तानी बच्चे थे क्या? आफरीन फातिमा और दूसरे लोग जिनके घरों को बुलडोज कर दिया गया था वो फॉरेनर थे? झारखंड में जिन लोगों को पुलिस ने गोली मारा वो क्या देश के दुश्मन थे? ये सब आपके बच्चे नहीं थे क्या? चलिए किसके बच्चे थे ये छोड़िए, यही बता दीजिए कि वो इंसान थे या नहीं। इंसान तो थे ही ना, तो इंसानियत का सुलूक उनके साथ होना चाहिए था। एक बार जर्मनी में एक यहूदी पोएट को गिरफ्तार किया गया था। उनकी तीन साल की बेटी ने अपनी माँ से पूछा, पापा को पकड़कर क्यों ले गए? तो माँ ने जवाब दिया कि तुम्हारे पापा ने हिटलर के खिलाफ पोएट्री लिखी थी। तो बच्ची बोली कि वो भी पापा के खिलाफ पोएट्री लिख देता। तब माँ ने कहा, अगर वो लिख पाता तो इतना खून खराबा ही क्यों करता।
आफरीन फातिमा हमारे देश की बच्ची नहीं है। तीन दिन से तोड़ फोड़, आगजनी, हिंसा, पत्थरबाजी के मीडिया और सरकार के पास अब तक लाखों फोटो और वीडियो सबूत के तौर पर मौजूद हैं। बाबा जी का बुलडोजर एक भी आरोपी का घर तोड़ने नहीं पहुंचा, इसलिए कि उनके सर पर टोपी नहीं थी। दरअसल एक आदमी रोटी बेलता है, एक आदमी रोटी खाता है। मौजूदा भारत के इस सियासी तमाशे में एक तीसरा आदमी भी है जो न रोटी बेलता है न रोटी खाता है, वो सिर्फ रोटी से खेलता है। ये तीसरा आदमी कौन है? शायद मुझे नाम बताने की ज़रूरत नहीं है। पुलिस पर पथराव हो रहा है, आगजनी हो रही है, कई जगहों पर बीजेपी के नेताओं की प्रॉपर्टीज को भी नुकसान पहुंचाया गया है। पिछले जुम्मे को मुसलमानों के मकानों पर बुलडोजर चलाने का फटाफट नोटिस टाइप कराने वाला एडमिनिस्ट्रेशन और हुकूमत आज अमन कायम करने की अपील कर रही है। देखा इंसाफ का पैमाना कितना ट्रांसपेरेंट है। वैसे गोदी मीडिया को इस बार वाले जुमे में पिछली बार वाले जुमे जैसा तो मज़ा नहीं आया होगा। हालांकि वायलेंस और आगजनी पिछले जुमे से कई गुना ज़्यादा हुई है और नौजवान भी भटके हुए थे, लेकिन इस बार पिछली बार जैसा रोमांटिक फील नहीं आया। इस अनरोमांटिक फीलिंग को रोमांटिक माहौल में बदलने के लिए नरेंद्र modi को एक और कानून बनाना चाहिए कि जुमे के दिन जितनी भी वायलेंस, आगजनी या पब्लिक प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाने की वारदातें होंगी, उस गुनाह की जिम्मेदारी सिर्फ और सिर्फ जुम्मन पर ही डाल दिया जाए और किसी पर नहीं। खैर, गोदी मीडिया की तरह ही अग्निवीर मामले में एक बड़ी दिक्कत बीजेपी आईटी सेल के सामने भी आ रही है। दरअसल नोटबंदी हुई, लोगों को तकलीफ हुई तो बैंक एम्प्लॉयज़ को चोर बताया गया था। जब कोरोना का मिसमैनेजमेंट सामने आया तो डॉक्टर्स बकरा बने, डॉक्टरों को चोर बोला गया। और जब जीएसटी लागू हुई तो भी बड़ी मुश्किल पेश आई थी, उसमें बीजेपी आईटी सेल ने कारोबारियों को चोर बताया था। लेकिन अब मामला इंडियन आर्मी का है, फौज का है, इसलिए गोदी मीडिया की तरह बीजेपी आईटी सेल को भी रोमांटिक फील नहीं हो रहा है। वैसे कारोबारियों से याद आया कि जलती ट्रेनें और कुत्ते पुलिस वालों के बीच में देश के कारोबारी भाइयों के सब्र का भी जवाब नहीं है। उनकी अंधभक्ति ने जो मिसाल कायम करी है उसकी बराबरी तो कोई नहीं कर सकता है। मुल्क के इन कारोबारियों ने कई मुश्किलें झेली, लेकिन कभी भी सरकारी प्रॉपर्टीज नहीं जलाई, लोगों से भरी हुई गाड़ियों पर पथराव नहीं किए, पुलिस वालों के साथ मारपीट नहीं करी। कर्जा हो गया, धंधा पिट गया, चुपचाप खुद को आग लगा ली, लेकिन अपने देवता जैसे नेताओं के दफ्तर को कभी आग नहीं लगाई।
नोटबंदी से इन कारोबारियों की कमर तोड़ी गई। खुद modi जी ने चुटकी बजाकर बताया कि कैसे तीन लाख कंपनियाँ बंद हो गई, पर कारोबारियों की तरफ से कोई उग्र या नाराजगी वाला रिएक्शन नहीं आया। बिना किसी मजबूत प्लान के जीएसटी लागू करके व्यापारियों की लंका लगा दी गई। बावजूद इसके कारोबारियों ने हमेशा साहिब का डंका बजाने में भरपूर कंट्रीब्यूशन किया। आठ बजे के वन मैन शो में अचानक से लॉकडाउन कर दिया गया। इन वफादार कारोबारियों ने फिर भी बिल्कुल भी अपना थोबड़ा नहीं सुझाया। उल्टा कोरोना स्प्रेडर जमातियों को सबक सिखाने के चलते सरकारी दलालों की हौसला अफजाई करते रहे। कितना बड़ा दिल है इन कारोबारियों का, इसका अंदाजा आप इस बात से लगाइए कि अनगिनत बिजनेसमैन सुसाइड कर चुके हैं, लेकिन अपने सुसाइड नोट में कभी ये नहीं बताते हैं कि उनके अच्छे दिन कब थे और बुरे दिन कब शुरू हुए। कहने का मतलब ये है कि व्यापारी सब कुछ झेल लेगा, लेकिन किसी एक गुजरात से दिल्ली आए शख्स का हौसला नहीं टूटने देगा। जब भी कभी देश विरोधी एलिमेंट्स के बॉयकॉट करने की बात चलेगी, आपको सबसे पहली लाइन में व्यापारी खड़ा मिलेगा। कारोबार का चाहे जितना बड़ा टेंशन हो, उसके पास टेंशन भगाने की ट्रिक मौजूद है। वो टीवी पर सुधीर चौधरी, चौहान के, रूबिका चौरसिया जैसों के प्रोग्राम देखकर अपना टेंशन दूर कर लेता है। यही ज़बरदस्त ट्रिक सारे मुल्क को इस्तेमाल करनी चाहिए। ये कैसे प्रोटेस्टर्स हैं भाई कि जिस ट्रेन में बीड़ी पिया उसी को जला रहे हैं, जिन पटरियों पर बैठकर सुबह शाम फ्रेश हुए उन्हीं को उखाड़ रहे हैं, जिन दीवारों पर शूशू किया उन्हीं पर चढ़कर नारे लगा रहे हैं, जिन बसों में ओवरलोड होकर एग्जाम देने गए उन्हीं को तोड़ रहे हैं, जिन नेताओं ने चुनाव के टाइम मुफ्त की दारू पिलाई उन्हीं के दफ्तर जला रहे हैं, जिन खाकी वालों ने दंगों के वक्त आपके सपोर्ट में बेहतरीन काम किया उन्हीं को दौड़ा दौड़ा कर पीट रहे हैं। पाकिस्तान से, मुसलमान से, बुरखा, हिजाब, नमाज, कुरान वगैरह से पेट नहीं भर रहा है जो इस तरह से देश के खिलाफ जंग छेड़ रहे हो। इन प्रोटेस्टर स्टूडेंट्स को मुल्क के कारोबारियों से कुछ सीखना चाहिए। अरे modi जी ने कौन सा जिंदगी में पहली बार गलत डिसीजन लिया है जो आज इतना उधम चौकड़ी मचाए फिर रहे हो? कुछ तो मर्यादा रखो। जब टीवी चैनल है, मुंह में गाली है, आंखों में तेज है, चेहरे पर गुस्सा है, अजान हो रही है, पार्क में नमाज भी हो रही है, हिजाब पहनकर लड़कियां मौजूद हैं, हांडी सूंघो, बीफ कहीं पक तो नहीं रहा है, पड़ोस में पाकिस्तान भी है, शाहीन बाग है, तीन तलाक है, जोधा अकबर है, अलाउद्दीन खिलजी है, बाबर है, गौरी है, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी है, जामिया है, सैकड़ों मुद्दे हैं जिनसे टाइम पास किया जा सकता है। तो ये वॉयलेंस क्यों कर रहे हो भाई? सुकून से टीवी देखो।
आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, सत्यमेव जयते, अल्लाह हाफिज़। दोस्तों, हमारा पूरा वीडियो और दूसरे और वीडियोस देखने के लिए हमारा YouTube channel Political Tamasha with dr arshi को सब्सक्राइब करके वहाँ पे लगी बेल आइकॉन को ज़रूर दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो की अपडेट्स मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको हमारा काम पसंद आता है, हमारे वीडियोस पसंद आते हैं तो W W W dot Patreon dot com slash D R Arshi Khan पर जाकर डोनेट करके आप हमारे काम को सपोर्ट कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर करना हरगिज़ नहीं भूलें। आप हमें फॉलो भी कर सकते हैं हमारे ट्विटर, इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पर। मेरा ट्विटर हैंडल है at the rate of Arshi Aziz Khan. Thank you. मिलते हैं अगले वीडियो में।